हेलो स्रेंड्स वेल्कम टू आरके लर्निंग अकैडमी स्रेंड्स आज डेट है 29 जून 2022 और डेटर प्लैसबी के द्वारा जो भी लेटस्ट अपडेट जारी की जा रही है आज की दिन में वो साथ ही साथ हम आप लोगों को प्रोवाइड करा रहे हैं इससे पहले जो वीडि अप्लोड करने के रिगार्डिंग है जो की असिस्टेंट टीचर नसरी पोस्ट कोड 43 by 21 के रिगार्डिंग है और इसके साथ ही फ्रेंड्स एक बड़ी खुसकबरी भी आप लोगों के लिए निकल कर सामने आ रही है आप देखेंगे यहां पर जो दास ग्रेड सैकिन की भ आप लोग देख सकते हैं यहां पर गौर्मिंट ओफ हैंसिटी ऑफ डैली के द्वारा 14 मार्श 2016 को पोस्ट कोड 90 by 09 के रिगार्डिंग जो आपके अग्जाम थे उसको कैंसिलेशन के रिगार्डिंग यहां पर डिसीजन लिया गया था इसके बाद यह कोड में के सिला गया है कि it is to inform that fresh examination tier 1 and tier 2nd for the post of grade 2nd DAS in services department GNCT of Delhi post code 90 by 09 will be conducted by D3 class B यह बता दिया गया है यहां पर 61,278 candidate थे जिनके के admit card यहां पर जारी किये जा चुके थे issue किये जा चुके थे by the board for the tier 1 exam जो कि आपका कंड़क्ट किया जाना था 29 जून 2019 को the list of 61,278 candidate has been uploaded on the website data class B यह आपकी website बता देगी है data class B डेले जी ओवीटी डोट अनिसे डोट इन अब देखे क्या कहा गया है अब ओ लिस्टीड 61,278 candidate are hereby informed that they have to fill up their application form online through online application registration system यानि OARS for which a link will be made available shortly तो friends यहां पर यह जो candidate थे जिन्हों ने पहले इस vacancies के लिए apply किया था और इनके admit card भी release किये जा चुके थे लेकिन भरती को cancel कर दिया गया था तो आप इनके लिए link को दुबारा open किया जाएगा इनके application form दुबारा से registered किये जाएंगे OARS portal पर आपका link available रहेगा तो आपको देखिए बोला गया है intimation regarding opening of the link and its duration will be notified separately तो यह आपको notice अलग से दिया जाएगा बट इतना confirm कर दिया गया है कि इस भरती की दुबारा से starting की जाएगी application आपके open किये जाएंगे submission again से आप लोग कर पाएंगे यहां पर और in case of non receipt of online applicant from the candidate it will be constitute that the candidate is not interested to apply again for the post of grade 2nd task under postcode 90 by 09 and no further opportunity will be extended to him or her and any correspondence in this regard will not be entertained तो friends जिन भी candidate ने इस भरती के लिए grade 2nd task के लिए postcode यहां बता दिया गया है पहले apply किया था 90 by 09 इस postcode के लिए और जो यह भरती आप लोगों की cancel कर दे गए थी court में आप लोगों का case गया हुआ था तो अब आप लोगों को again यह opportunity दी जा रही है आपके application form जल्द ही start हो जाएंगे तो जिन candidate ने पहले यहां इस भरती के लिए apply किया था उनको फिर से application form भरने के लिए बोला गया है तो बाकी की जो आपकी वकैंसी है या इसकी term or conditions है वो सब आपकी same रहेंगी वो बिल्कुल भी change नहीं होंगी अगर आपको इसकी copy देखनी है तो copy of the advertisement number advertisement number है आपका यह 004 by 2009 तो इस advertisement की जो copy है आपकी वो आपको available होगी date place b की official website पर तो आप इसको reference के regarding check कर सकते हैं read कर सकते हैं ओके friends तो अब इस भरती को approve कर दिया गया है तो जिन भी candidate ने इस भरती के regarding पहले यहां पर apply किया था उनको फिर से मुका दिया जा रहा है grade second task की इस post code के लिए दुबारा से नए सीरी से भरती आपकी शुरू के जाएगी तो आप लोग यह application form भर सकते हैं और आए ब next notice को हम check कर लेते हैं जो कि आपके teaching post के regarding है और यह भी just अभी की latest update है friends देख रहे होंगे आप लोग 29 जुन 2022 की latest update है और यहां पर एडोजिर को upload करने के regarding यह notice जारी किया गया है assistant teacher nursery की post के लिए post code 43 by 21 तो इसके एडोजिर को upload करने के regarding यह notice जारी किया गया है और friends to friends में यह सारी detail आपकी date wise यहां बता देगी है तो friends इस notice में देखिए क्या कहा गया है on the basis of documents in the EDOJ uploaded by the suit listed candidate the result of eligible candidate has been declared by main result notice number आपका इसका main result जारी कर दिया गया था notice number है 877 जोकि आपका 24 जुन 2022 को declare किया गया था जिसमें के 74 vacancies थी जनरल के यहां पर 46, EWS की 8, OBC की 8, SC की 9, ST की 3 including PWD 4 और यह आप सारी detail friends आप देख सकते हैं और यहां पर देखिएगा जो 4 vacancies थी under EWS category still remain unfilled तो जो EWS की यहां पर vacancies थी वो 4 vacancies यहां unfilled रहती हैं ठीक है however the qualified candidate under EWS category were shortlisted earlier up to the cutoff marks cutoff marks आपके यहां बता दिये गये थे candidate को shortlist कर दिया गया था 99.97 यहां लोगों की cutoff रही थी तो इस पोस्ट कोड की यह प्रकिरिया यहां हो चुकी इसकी बाद in partial modification at para 26 of the result notice number 877 जो की आपका 24 जुन 2022 को declare किया गया था the recruitment process is kept opened for filling up of existing four vacancies under EWS category from the qualified candidates below the last shortlisted candidate in the merit तो यहां पर फ्रेंड्स आपकी जो recruitment की process है उसको दुबारा से open किया जा रहा है इस para number 6 के according यहां modification किया गया है जो यहां चार vacancies existing है EWS category के अंडर यहां पर जो qualified candidate हैं जो की short list किये गये थे below the last shortlisted candidate in the merit तो merit के according यहां पर जो shortlisted candidate थे उनमें से इन candidate को यहां apply करने के लिए पोला गया है validity of the waiting panel will remain the same और जो waiting panel list है उसकी validity सेम रहेगी 23 जून 2023 तक की तो यह जो EWS की चार vacancies है इनको feel करने के लिए दुबारा से candidate को E. Rozier को upload करने का यहां मोका दिया जा रहा है further based on the performance in the examination online mode more qualified candidate who obtained marks above are equal to minimum qualifying marks in each section यानि दोनों section में separately आपने इस exam को clear किया हुआ हो cut of equal या उसे above आपके marks होने चाहिए under EWS category below the last sort listed candidate in notice जो की आपका बारा जनवरी 2022 को जो notice आपका जारी किया गया था जिसमें cut of बताएगी थी तो उसके according अगर आपके marks यहां बन रहे है are sort listed for uploading of E. Dozier subject to attaining minimum qualifying marks and correctness of the information furnished by the candidate in his her online application form for the post of assistant teacher nursery post code 43 by 21 तो friends आप देख सते हैं यहां पर cut of marks भी आपके बता दिये गए है of E. Dozier under EWS category only have been given as under so friends EWS category के आपके cut of mark 85.23 आपके बताएगे हैं यह आपके part 1 and part 2 दोनों आपके qualify होने चाहिए तो जिन भी candidate के this cut of के equal या इसके अब हो आपके mark से तो आप यहां apply कर सकते हैं E. Dozier पर अपने document को upload कर सकते हैं 200 marks में से आपकी cut of बनाएगी है E. Dozier का link आपका active रहेगा 15 days के लिए 8 July 2022 से लेकर के 22 July 2022 तक का समय आपको दिया गया है E. Dozier पर document को upload करने के लिए से only for E.W.S. category candidate below large short-listed candidate beside the any candidate who was earlier short-listed for uploading of E. Dozier wide notice number या अपका दिया गया है ओके फ्रेंड तो आप लोगों को ही opportunity दी जा रही है The candidate uploading E. Dozier should ensure that he see fulfilled the eligibility criteria as on the cut of date 24 June को जो आपकी cut of date जारी की गई थी Advertisement number है 02 by 2021 तो इसके according आप देख लीजेगा eligibility के criteria को अगर आप यहाँ पर fulfill करते हैं तो आप E. Dozier को upload कर सकते हैं ठीके फ्रेंड्स आपका link active रहेगा 15 दिन के लिए Okay friends, so deed replys B. के दवरा एक यही latest update जारी के गई थी जो की साथ ही हमने आप लोगों के साथ share कर दी है I hope video आप लोगों को जुरूर informative लगी होगी तो friends, video को ज्यादा से ज्यादा आप share कीजेगा कि यह information related candidate तक पहुच सके और इस information का वह benefit ले सके Okay friends, तो फिर मिलते हैं किसी new update के साथ Take care and thank you so much